नीट पेपर लीग मामले की जो सुनवाई आज होनी थी यानि कि 11 जुलाई 24 को जो सुनवाई होनी थी वो अभी पॉस्वोंड हो गई है और ये अभी जुलाई 18 को होगी कारण ये है कि जो एफिडेट प्रस्तुत किया गया है एंटे द्वारा उसको रीड किया जाएगा और इसमें एक बार मंडे की तारिक के लिए कहा गया था लेकिन जो सोलिस्टर जनरल हैं तुशार मैता उन्होंने कहा कि हम मंडे और टुजडे को अवेलेबल नहीं रहेंगे दिल्ली में इसलिए इस केस की सुनवाई वेडनेश डे को रखी जाए तो ये अभी थ्रस्डे य कि कौर्ट द्वारा अभी तारिक पे तारिक तारिक पे तारिक दी जा रही हैं तो ये मामला अभी 18 जुलाई त्रस्टे को सुना जाएगा सुप्रिम कोट के द्वारा और क्या डिसीजन आता है ये 18 जुलाई को ही पता लगेगा क्योंकि ये पहले से डिले होते आ रहा है पहले vacation bench में डिले हो रहा था और अभी फिर से डिले हो गया है हम यही सोच रहे थे कि इसका decision आ जा जाएगा लेकिन अभी इसकी जो सुनवाई होगी वो 18th July 24 को होगी तो उसी में देखा जाएगा कि इसका क्या decision हो सकता है री नीट होगा या नहीं होगा ये 18th July को ही पता लगेगा जैसा भी update रहेगा हम आपको inform कर देंगे तो मिलेंगे नई update के साथ नए वीडियो में तब तक के लिए जैहिं